नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं प्रियदर्शन। jdu में उथल पुथल के बीच bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने जब Lalan Singh से पार्टी की कमान अपने हाथों में ली तो एक बड़ा सवाल उठा कि bihar के मुख्यमंत्री स्वयं जहां मुख्यमंत्री पद भी देख रहे हैं, वहीं अब वे jdu का अध्यक्ष पद भी देखेंगे, तो आखिर ऐसे में दोहरे कामकाज वे कैसे देखेंगे? और इन सब के बीच अब पार्टी के वे कौन से विश्वस्त नेता हैं जिनके सहारे nitish kumar अपनी बातों को और अपनी पार्टी की रणनीतियों को आगे बढ़ाएंगे? तो nitish kumar ने Lalan Singh को पार्टी अध्यक्ष पद से हटाने के बाद अब अपनी पार्टी को एक अलग रूप देना भी शुरू कर दिया है और उन्होंने कई नेताओं को आगे बढ़ाना भी शुरू किया है, जिसमें आप जब नाम सुनेंगे तो इन नामों से आप हैरान हो जाएंगे कि nitish kumar ने तो एक बड़ी रणनीति बना करके Lalan Singh को पार्टी के अध्यक्ष पद से जो उनकी हटने की इच्छा थी, उनकी इच्छा का सम्मान किया और उसके बाद अब नए नेताओं को नए किस्म की जिम्मेदारी भी दे दी है। दरअसल अगर आप jdu में मौजूदा समय में जो शीर्ष नेता हैं उनको देखेंगे तो jdu में स्वयं nitish kumar 70 पार के नेता हैं, यानी कि वे 70 वर्ष से ज़्यादा के हो चुके हैं। उसके बाद अगर टॉप लीडरशिप में देखिएगा तो विजेंद्र प्रसाद यादव भी 70 पार के नेता हैं, रामनाथ ठाकुर की आयु भी 70 वर्ष से ज़्यादा हो चुकी है। इतना ही नहीं, अगर आप Lalan Singh और विजय चौधरी जैसे नेताओं की आयु भी देखेंगे तो इनकी उम्र भी 65 साल से ज़्यादा है। और ऐसे में नीतीश की पार्टी के अंदर अब कुछ ऐसे नेता हैं जो उनके सामने उम्र में करीब 10 से 15 वर्ष छोटे हैं और नीतीश अब इन नेताओं के सहारे jdu को नया रूप देने में लगे हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं संजय कुमार झा की, कांग्रेस से आए अशोक चौधरी की और इनके जैसे ही नेताओं की। दरअसल अगर हालिया समय में आप nitish kumar के आसपास जिन नेताओं को सबसे ज्यादा सक्रिय देखेंगे उसमें संजय कुमार झा एक खास नाम है। अगर संजय कुमार झा की हम राजनीति की बात करें तो उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के सहारे राजनीति की शुरुआत की और बाद में nitish kumar की पार्टी jdu में आ गए। इसी तरीके से अशोक चौधरी का नाम है जो पहले कांग्रेस में हुआ करते थे और अब jdu के साथ हैं। दोनों नेताओं की अगर आप उम्र देखेंगे तो इनकी उम्र फिलहाल छप्पन सत्तावन साल के अंतर है, यानी कि भारतीय नेताओं की उम्र के लिहाज से चाहे संजय झा हों या फिर अशोक चौधरी हों, ये सब युवा नेता हैं। और मुंगेर से लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए jdu के राष्ट्रीय पद से इस्तीफा दे चुके Lalan Singh अब खुद जहां साइड हो गए हैं, तो ऐसे में jdu को राष्ट्रीय राजनीति में jdu के हितों की रक्षा करने के लिए nitish kumar ने जिस नेता के नाम को आगे बढ़ाया है उसमें संजय कुमार झा हैं। दरअसल अगर आप संजय कुमार झा को देखेंगे तो नीतीश सरकार में लगातार तीसरी बार मंत्री बने हैं, चाहे nitish kumar की सरकार एनडीए के साथ रही हो या महागठबंधन के साथ रहे हो, हर समय संजय झा को लेकर के nitish kumar ने बड़ी जिम्मेदारी दी है। और अब कहा जा रहा है कि राजनीतिक गलियारों में यहाँ तक चर्चा है कि जिस तरीके से अब इंडिया गठबंधन को लेकर के Nitish Kumar JDU में वहां एक बेहतर प्रदर्शन देखना चाहते हैं, खासकर सीटों के शेयरिंग को लेकर के, तो उसकी जिम्मेदारी भी संजय झा को दी गई है। यानी कि कांग्रेस, राजद सहित वाम दलों के साथ जो jdu के लिए सीटों की साझेदारी को अंतिम रूप देना है, उसकी जिम्मेदारी भी अब संजय झा को दी गई है। और कहा जा रहा है कि संजय झा ही अब वह काम करेंगे जो काम अब तक उनके अन्य नेता किया करते थे। और अगर आप हालिया दिनों में संजय झा के अलग-अलग बयानों को भी देखेंगे तो पिछले दिनों ही संजय झा ने स्पष्ट किया था कि bihar में लोकसभा की 40 सीटें हैं और 16 सीटें इस समय jdu के खाते में हैं। तो ऐसे में हम 16 सीटों पर तो पहले से ही तय हैं कि हम इन सीटों पर उम्मीदवार उतारेंगे और शेष बटी हुई 24 सीटों में ही कांग्रेस, rjd, सीपीआई माले, सीपीआई, सीपीएम के अपने दावे तय करें और वही उम्मीदवार वहां पर उतारें। तो एक तरीके से अब अगर हम संजय झा की बात करें तो संजय झा को लेकर के Nitish Kumar का की जो जिम्मेदारी देने वाली बातें सामने आ रही हैं वह एक दिन की भी नहीं है। दरअसल संजय झा को लेकर के कहा जा रहा है कि संजय झा ने पिछले वर्षों के दौरान Nitish Kumar का विश्वास जीतने में बड़ी अहम भूमिका निभाई है और उसी का नतीजा है कि संजय झा को लेकर के अब Nitish Kumar ने कई अहम जिम्मेदारियां दी हैं। चाहे अगर हम सरकार की बात करें तो उसमें जल संसाधन विभाग जैसा अहम जिम्मा है। इसके अतिरिक्त पार्टी के संगठन में भी संजय झा काफी सक्रिय दिखते हैं। इतना ही नहीं, अब जो इंडिया गठबंधन में Nitish Kumar की ओर से अन्य दलों के साथ बात करने वाले, जो समन्वय करने वाले jdu के नेता के तौर पे उभरे हैं, वह भी संजय झा उभरे हैं। तो संजय झा को लेकर के Nitish Kumar इन दिनों कुछ वैसा ही अब विश्वास दिखा रहे हैं जैसा विश्वास किसी दौर में Lalan Singh को लेकर, किसी दौर में आरसीपी सिंह को लेकर के और किसी दौर में उपेंद्र कुशवाहा जैसे नेताओं को लेकर के Nitish Kumar का रहा है। तो एक तरीके से कहा जाए तो संजय झा इन दिनों Nitish Kumar के नाक के वे बाल बने हुए हैं जो Nitish Kumar को की तमाम जो राजनीतिक गतिविधियां हैं उसको आगे बढ़ाने और jdu के हितों की रक्षा करने के लिए Nitish Kumar के हर एक पैगाम को अपने अन्य साथियों तक पहुंचाने में लगे हैं। अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि क्या आगे आने वाले दिनों में संजय कुमार का संजय झा का कद भी पार्टी में कुछ उसी तरीके से बढ़ता है जैसा Lalan Singh का बढ़ा या अन्य नेताओं का बढ़ा, या फिर संजय झा को लेकर Nitish Kumar कोई अन्य रणनीति बनाते हैं। क्या होगा हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें news4nation पे।